Hello student, I am Suman Ghosh. Today I discuss about class 7th history first chapter. तो देखो इस क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास सेवेंथ का हिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर के बारे में। तो देखो फर्स्ट चैप्टर में क्या है, the rise of small kingdom and state. एक छोटा छोटा साम्राज्य बनना, एक छोटा छोटा राजा बनना, राजा कैसे बना है, एक साम्राज्य कैसे बना है, ये सब कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे इस क्लास में। और ये देखो डिस्कस किया गया है, एक टाइम पीरियड भी दिया गया है यहाँ पर 650 टू 1200 एडी। अब देखो ये जानना हम लोगों का बहुत ज़रूरी है, एडी क्या है, what do you mean by AD. तो देखो ईसा की जन्म के बाद माना जाता है एडी और ईसा की जन्म से पहले माना जाता है बीसी, बिफोर क्रिश्चियन और एनो डोमिनी, ये याद रखना। देखो ईसा की जन्म के बाद, अभी तो चल रही ईसा की जन्म के बाद, ईसा की जन्म, ईसा की जिस टाइम जन्म जन्म हुआ उसी जीरो मानते हैं, ठीक है, जीरो मानते हुए हम लोगों को चलना होगा। तो ईसा की जन्म के बाद देखो अभी 2020 चल रही है, 2020, तो अभी 2020 एडी है, 2020 एडी है। तो ऐसा करते हुए हम लोगों को मेजर करना चाहिए, ईसा की जन्म के बाद एडी और ईसा की जन्म से पहले बीसी। तो देखो ईसा की जन्म के बाद एडी, ये एक ट्रिक्स याद रखना होगा हम लोगों को। देखो यहाँ पर कुछ टाइम पर, ठीक है, ईसा का जन्म हुआ है, जन्म होने के बाद देखो एडी से ए ले लो, आफ्टर यानी कि बाद में, आफ्टर ईसा की जन्म के बाद, अभी तो ईसा की जन्म के बाद ही तो चल रही है ना, और ईसा की जन्म से पहले हम ले लो बी यानी कि बी फोर, ईसा की जन्म से पहले। तो यहाँ पर लिखा है क्या, देखो ए लिखा है एडी, तो हम लोगों को जानना जरूरी है एडी यानी कि ईसा की जन्म के बाद, ईसा का जन्म होने का छः six fifty to one thousand two hundred years बाद क्या, ईसा की जन्म के बाद six fifty to one thousand two hundred years में क्या हुआ है, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखो ये स्केल के थ्रू भी एक बार मैं बता रहा हूँ। देखो यहाँ पर ईसा का जन्म हुआ है, यहाँ पर देखो वन टू करते हुए यहाँ पर हो गया है six fifty year, six fifty two ऐसा करते हुए और भी चलेगा one thousand two hundred A D, और इधर तो वन टू थ्री करते हुए इधर भी बढ़ सकते हो, ठीक है। तो देखो ये हम लोग इस टाइम का डिस्कस करेंगे। King Harshavardhana died in the year 647 AD. अब देखो हर्षवर्धन जो राजा है, हर्षवर्धन का डेथ हुआ था 647 एडी में, यानी कि ईसा का जन्म का 647 ईयर्स बाद। अब देखो हर्षवर्धन का डेथ होने के बाद after that for the next 600 years there were no large empire in India. Harshavardhana का डेथ होने के बाद, मृत्यु होने के बाद 600 साल तक कोई बड़ा साम्राज्य इंडिया में नहीं था।
The country was divided into many small kingdom और इंडिया डिवाइड हो गया था, इंडिया डिवाइड हो गया था बहुत छोटे छोटे किंगडम में, यानी कि साम्राज्य में। तो एक ही बड़े साम्राज्य था पहले हर्षवर्धन का। हर्षवर्धन का डेथ होने का 600 साल तक कुछ बड़ा साम्राज्य नहीं था। तो देखो एक बड़ा साम्राज्य नहीं था तो एक छोटे छोटे साम्राज्य में डिवाइड हो गया था। Why did this happen, ये कैसे हुआ? From where did this small kingdom arise, ये छोटे छोटे साम्राज्य का विस्तार कैसे हुआ, ये छोटे छोटे साम्राज्य कैसे बना है और ये छोटे छोटे साम्राज्य का फेमस किंग कौन कौन है। How to this manage the maintain the maintain large armies to protect their kingdom. अब देखो ये अपने साम्राज्य को प्रोटेक्ट देने के लिए आर्मी लोगों का क्या हाथ है, ये सब कुछ हम लोग इस क्लास में डिस्कस करेंगे। इस क्लास में यानी कि इस चैप्टर में पूरा डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। How new king and dynasties were form, कैसे एक नया राजा बना है और एक नया साम्राज्य बना है, ये हम लोग देख लेते हैं। चलो तो देखो कैसे एक नया राजा बना है। Many king use to inscribe. अब देखो बात क्या है कि ये सभी राजाओं के बारे में हम लोगों को कैसे पता चला है, ये भी तो एक जानना जरूरी है। देखो कैसे पता चला है, ये सभी राजा लोगों का कहानी कैसे पता चला है कि हर्षवर्धन का उस टाइम जन्म हुआ है, हर्षवर्धन का डेथ होने के बाद कोई बड़ा साम्राज्य नहीं था, तो ये सब कुछ बात हम लोगों को कैसे पता चला, ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। देखो many kings many king use to inscribe their order and edict on rock and copper plate. अब देखो राजा लोगों का ये सब कुछ कहानी लिखा जाता था एक रॉक यानी कि एक पत्थर के ऊपर में और कॉपर प्लेट में और कोमा कॉपर की प्लेट में। Poet and birds also wrote song praise to their king this way. अब देखो जो कवि लोग हैं कविताएं लिखते हैं, ये लोग राजा लोगों के लिए बहुत सारे कविताएं लिखे हैं पत्थर के ऊपर और कॉपर प्लेट के ऊपर। और ये कविता के थ्रू हम लोगों को पता चला है कि हर्षवर्धन का 650 में डेथ हुआ है, 647 में डेथ हुआ है, ये सब कुछ हम लोगों को पता चला। We come to know more about this history of this time by reading what is written on this rock and copper plate. ये सब कुछ कौन लिखे हैं ये भी तो हम लोगों का जानना बहुत जरूरी है। तो चलो देख लेते हैं। The inscription and copies of this nearby rocks and copper plate, ये सब कुछ लिखा जाता था पत्थर के ऊपर और कॉपर प्लेट के ऊपर। Plate shows that there were many powerful king ruled by different part of India. और ये सब कुछ कॉपर प्लेट के ऊपर जो लिखा है, पत्थर के ऊपर लिखा है, ये सब कुछ हम लोगों को पता चला है इंडिया का अलग-अलग जगह में अलग-अलग राजा लोगों ने राज किया। देखो different part of India around the year six fifty A D, छः सौ पचास साल बाद ईसा की जन्म से छः सौ पचास साल बाद। We got victory over their surrounding areas are include into their empire. अब देखो सभी लोगों का, राजा लोगों का काम क्या है, अपना साम्राज्य को एक्सटेंड करना। तो राजा लोग भी उसी टाइम अपना साम्राज्य को एक्सटेंड किए हैं।
और देखो क्या है, और ऐसे ही हम लोगों को एक एग्जाम्पल के थ्रू देखा गया है। एक एग्जाम्पल देखो दिया गया है यहाँ पर, in the state of western India, western India में एक राजा था, एक, एक डायनेसिटी यानी कि एक साम्राज्य था, तो डायनेसिटी यानी कि साम्राज्य, एक र-, साम्राज्य था Rashtrakuta dynasty, who were officers of the Chalukya king. उसी जगह में चालुक्य किंग ने, चालुक्य राजा ने राज किया राष्ट्रकूट में। But the Rashtrakuta becomes so strong they declare themselves as king at eighteenth eighth century and began ruling independently. अब देखो एट्थ सेंचुरी में राष्ट्रकूट साम्राज्य का राजा घोषित कर दी, कर लिया अपने आप को चालुक्य राजा ने, चालुक्य राजा ने। समटाइम यानी कि कुछ कुछ टाइम में क्या होता था, राजा कैसे बन जाता था, ये भी हम लोगों को बहुत ज़रूरी है जानना। देखो sometimes warrior, a strong warrior would take the help of his friends to attack weak tribal. अब देखो कोई एक स्ट्रांग रूलर क्या करते थे, किसी ट्राइबल एरिया में या आदिवासी लोगों के ऊपर हमला कर देते थे, लड़ाई कर लेते थे और उसी एरिया को कब्जा कर लेते थे। अब देखो कब्जा करने के बाद लेटर ही वुड इनवाइटेड, और उसी जगह में जिस जगह में ट्राइबल्स लोग था, ट्राइबल्स लोगों के ऊपर हमला किया, लड़ाई किया, लड़ाई करने के बाद ट्राइबल्स लोग उसी जगह से भाग गया। अब देखो उसी जगह में later he would invite Brahmin merchant and peasant from other places to settle in this area he had conquered and declared himself king. और क्या करते थे उन, उन्होंने देखो ब्राह्मण मर्चेंट यानी कि जो लोग बिजनेस करते हैं, मर्चेंट पीसेंट किसान लोगों को, ब्राह्मण लोगों को, बिजनेसमैनों को जिस जगह में या आदिवासी लोग था उसी जगह में बिठा दिए हैं, फिर उसी जगह का अपने आप को राजा घोषित कर दिए हैं। ठीक है, देखो एस ये सब कुछ पता चला हम लोगों को स्टोन के ऊपर लिखा था। Stone inscription found at Ghatiala near Jodhpur in Rajasthan. ऐसा ही एक एग्जाम्पल मिला है। देखो राजस्थान का जोधपुर में घटियाला, राजस्थान का जोधपुर का घटियाला में ऐसा हुआ था। One such example it was the, the Pratihars establish his rule. और उसी जगह में राजकीय प्रतिहार राजवंश। इन छत्तीसगढ़, आप देखो छत्तीसगढ़ में भी ऐसा हुआ था। छत्तीसगढ़ के बारे में कैसे, in Chhattisgarh the Kalachuri become rulers of Tripuri kingdom near Jabalpur in similar manner. इसी टाइम में छत्तीसगढ़ में कलचुरी डायनेसिटी था, कलचुरी डायनेसिटी था। There were more way become king and kingdom like some families would settle in an area acquire lot of land farming. आप देखो और जो जिसके पास ज़्यादा ज़मीन है वो क्या करते थे, ज़्यादातर लोगों को उसी ज़मीन में फार्मिंग करने के लिए, एग्रीकल्चर करने के लिए छोड़ देते थे। They would dig well pond, bawadis, irrigate. अब देखो उसी जगह में सब कुछ फैसिलिटीज़ भी, सब कुछ फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड करते थे। अब देखो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने के बावजूद उसी जगह में डेवलपमेंट ऐसे ही होगा। अब देखो डेवलपमेंट होने के बाद उसी जगह का अपने आप को राजा घोषित कर देते थे।
ऐसा करते करते सभी लोग मतलब ज़्यादातर लोग राजा बना है। ऐसा करते करते जैसे देखो एक जगह में आदिवासी या जंगल में रहने वाले लोगों को आदिवासी बोलते हैं, ठीक है। तो ऐसा करते हुए देखो पिछले हुए लोगों को, ट्राइबल्स लोगों को हटा के उसी जगह में ब्राह्मण को, पीसेंट को, को और किसान लोगों को उसी जगह में बिठाई है और उसी जगह को में अपने आप को राजा घोषित कर दिया है। और ऐसा भी हुआ था जिसके पास देखो ज़्यादा ज़मीन है वो क्या करते थे और ज़्यादातर लोगों को उसी जगह में फार्मिंग करने के लिए देते थे और देने के बाद उसी जगह का अपने आप को राजा घोषित कर देते थे। ऐसे ही देखो हम लोग बंगाल में एक देखते हैं पाला डायनेसिटी, बंगाल में हम लोग देखते हैं ऐसा ही the Pala dynasty of Bengal and the Kalachuri of central India establish their supremacy in the way. ऐसा करते हुए ऐसा हम लोग पाला डायनेसिटी बंगाल में देखते हैं, ऐसा करते हुए राजा बना था। The role of, अब देखो राजा तो बन गया ऐसा करते हुए, the role of Brahmin and Bhatt, इस राजा लोगों का काम करवाने के लिए ब्राह्मण और भट्ट का जरूरत है। ब्राह्मण देखो ये पूजा वगैरह ये सब कुछ करने के लिए ब्राह्मण का जरूरत है, तो इन लोगों का रोल क्या है चलो देख लेते हैं। Brahmin help powerful families establish royal dynasty and guided new king in govern their kingdom. देखो ब्राह्मण हेल्प करते थे ये सभी फैमिलीज को। In those days Brahmin were known their wisdom, learning, knowledge of religion. अब देखो ब्राह्मण लोगों के पास नॉलेज ज़्यादा थे उसी टाइम में, नॉलेज ज़्यादा थे, ज्ञान सबसे ज़्यादा थे, एडुकेटेड पर्सन थे, पर्सन था ब्राह्मण लोगों ने। अब देखो ब्राह्मण लोगों को, लोगों को इस कारण के लिए राजा लोगों ने अपने साम्राज्य में बिठाई है। They were also respected for their understanding governance to statecraft. That is why king in north and south India invite invited Brahmin. North और साउथ इंडिया में ज़्यादातर राजा लोगों ने ब्राह्मण लोगों को इन्वाइट किए हैं अपने साम्राज्य में, क्योंकि देखो ये लोग ज़्यादा पढ़ पढ़ना लिखने सब कुछ जानते थे ब्राह्मण लोग, इस कारण के लिए। Who lived on the bank of the Ganga Yamuna river to settle their kingdom. और गंगा यमुना रिवर में रहने वाले ब्राह्मण को ज़्यादातर लोगों ने देखो इन्वाइट किए हैं अपने साम्राज्य में आने के लिए। In return in king would donate enter. अब देखो ब्राह्मण लोग तो काम कर रही है राजा लोगों के लिए, पूजा करना, इन लोगों के पास ज़्यादा नॉलेज है, सब कुछ देखभाल करना, तो इन लोगों को भी तो कुछ देना चाहिए ना। ये रिटर्न the king would, ये राजा रिटर्न क्या देते हैं, donate entire village of revenue collected several village in this Brahmin. राजा लोगों को आप देखो ये राजा लोग देते हैं ब्राह्मण लोगों के, लोगों को कुछ गांव दे देते थे, एंटायर विलेज और revenue collected from several village, ठीक है। तो देखो ज़्यादातर विलेज, विलेज को दे देते थे, उसकी उसी विलेज से जितना पैसा आता है आप ले लो। They kept record of this donation inscribing their orders on copper plate. और देखो ये लोग क्या करते थे, कॉपर प्लेट में लिखते थे ये राजा लोगों के बारे में। There was another reason why king made such generous donation of Brahmin. और क्या क्या डोनेट करते थे देखो, to establish their supremacy in society, अपने सोसाइटी में अपने आप को बड़े बनाने के लिए। The king would get the Brahmin prepare a lineage lineage for king showing that they were descended from the sun, moon, some great rishi. अब देखो ये लोग बहुत बड़े बड़े यज्ञ करवाते थे, पूजा करवाते थे ब्राह्मण लोगों के थ्रू, ठीक है, जैसे सूर्य का, मून का और ग्रेटर बहुत बड़े बड़े ऋषि लोगों का भी। They would also ask them to perform हम राजस्व अश्वमेध। आप देखो बहुत बड़ा बड़ा यज्ञ का नाम लिखा है, ये सब कुछ राजा लोग ब्राह्मण लोगों के थ्रू करवाते थे अपने साम्राज्य को अच्छे से चलाने के लिए, जैसे राजसूय, अश्वमेघ, अश्वमेघ तो नाम सुने, अश्वमेघ यज्ञ and other types of yajna to show how powerful they were, और वो कितना पावरफुल है ये सब कुछ इसके थ्रू बताते थे। एक copper plate was found in Chhattisgarh, Chhattisgarh में ऐसा एक कॉपर प्लेट मिला है Chhattisgarh, showing the donations made by the Kalachuri king Ratnadev three. आप देखो छत्तीसगढ़ में ऐसे हम लोगों को रत्नदेव थ्री के बारे में पता चला, एक कॉपर प्लेट के थ्रू, कॉपर प्लेट के थ्रू पता चला। देखो यहाँ पर कॉपर प्लेट दिखाया गया है, देखो यहाँ पर एक कॉपर प्लेट है, ये एक कॉपर प्लेट है। अब देखो ब्राह्मण का तो काम तो हो गया, ब्राह्मण लोगों को बिठाते थे, ब्राह्मण लोगों को एक गांव देते थे, थे कि इस गांव से जितना पैसा आ रही है आप ले लो। अब देखो भट्ट लोगों का क्या काम है, ये भी तो ज़रूरी है। तो देखो ब्राह्मण, ब्राह्मण से यज्ञ करवाते थे, बहुत पूजा भी करवा लेते थे राजा लोग, ठीक है। अब देखो the Bhatt also played an important role establishing royal lineage. अब देखो भट्ट भी एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते थे, करते हैं। The Bhatt traditions prevailed in the entire North India religion during this time. They were court poet. अब देखो ये भट्ट लोगों को बोलते हैं कवि बोलते हैं, जो लोग कविता ही लिखते हैं इन लोगों को बोलते हैं भट्ट। और कविता लिखना और गाना गाना। अब देखो who song, they were court poet who sang song in local language. ये लोग लोकल लैंग्वेज में गाना गाते थे, praising the king and his actors. अब देखो एंसेस्टर्स, इन लोगों का काम क्या है, राजाओं को बहुत अच्छे अच्छे कविताएं सुनाना, बहुत अच्छा अच्छा लोकल लैंग्वेज में गाना सुनाना। तो भट्ट लोगों का काम क्या है, भट्ट इज़ ए पोएट। देखो भट्ट एक भट्ट पोएट लोगों को बोलते हैं भट्ट, ठीक है। और भट्ट लोगों का काम क्या था, राजा को बहुत लोकल लैंग्वेज में गाना सुनाना और कविताएं सुनाना। In Chhattisgarh this traditions, tradition can be seen in this form of Charan poet. Chhattisgarh में जो चारण पोएट है उन लोगों को भट्ट बोलते हैं। One such poet was Dolram Rao. यहाँ पर देखो एक एग्जाम्पल दिया गया है, एक ऐसा ही पोएट का नाम, ऐसा ही एक पोएट का नाम या भट्ट का नाम, भट्ट का ही तो पोएट बोलते हैं जो कविता ही लिखते हैं। One such poet was Dolram, Dolram Rao. एक एग्जाम्पल दिया गया है डोलराम राव का, who lived in the court of Rajlakshmi Nidhi in खैरागढ़। अब देखो ये खैरागढ़ में रहने वाले हैं, राजलक्ष्मी निधि का खैरागढ़ में रहने वाला है। He was the first person use name Chhattisgarh in one poem praise to the king. इन्होंने एक पोएम लिखा था praise to the king Chhattisgarh के बारे में। तो चलो हम लोग नेक्स्ट क्लास में मोनार्क एंड फ्यूडल किंग के बारे में डिस्कस करेंगे और सम इंपॉर्टेंट डायनेसिटीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलो यहाँ तक के लिए इतना ही है, नेक्स्ट क्लास में और देखेंगे। Thank you. अगर वीडियो को अच्छा लगा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि यहाँ पर मैं डिस्कस किया हूँ क्लास एट का भी और क्लास नाइन्थ का भी बहुत सारा वीडियोस, मैं सेवेंथ का भी पूरा वीडियोस भी अपलोड कर दूंगा। ठीक है, तो चलो चलते हैं नेक्स्ट क्लास में और मिलते हैं। Thank you.